नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel important MCQ by Sandeep में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम गणित के टॉप थर्टी क्वेश्चंस पढ़ेंगे जो बार-बार परीक्षाओं में पूछे गए हैं और इन प्रश्नों को हम आसानी से समझेंगे ताकि अगर इसमें से कोई भी प्रश्न आपके आने वाली परीक्षा में आ जाए, चाहे आप UPTET कर रहे हो, ctet की तैयारी कर रहे हो, यूपी डीएलएड की तैयारी कर रहे हो, अगर आपकी परीक्षा में इनमें से कोई भी प्रश्न आ जाता है तो आप उसको गलत मत करें। इसलिए सारे प्रश्नों को आप लास्ट तक देखें और आराम से समझ लें। और इस वीडियो में मैंने लास्ट में एक क्वेश्चन भी रखा हुआ है, उसका उत्तर आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं। और इन प्रश्नों में से आपको कितने आते थे वो भी आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले बता दूं, जो लोग चैनल पर नए हैं उन लोगों से निवेदन है चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी का निशान जरूर दबाएं ताकि आने वाले सभी वीडियोस का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले मिल जाए। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। और लास्ट में मैंने पिछले वीडियो के विशेष प्रश्न का उत्तर भी लास्ट में बताया हुआ है। तो शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो आज का जो पहला प्रश्न है, अड़तीस चौंतीस में तीन के विभिन्न स्थानीय मानों का योगफल ज्ञात कीजिए। अब अड़तीस चौंतीस में आप ये देखिए तीन के स्थानीय मान कौन कौन सा है। देखिए एक तो ये तीन है और एक ये तीन है। तो ये जो अड़तीस चौंतीस है तो इस तीन का तो स्थानीय मान हो गया तीस, इस तीन का स्थानीय मान हो गया तीन हजार। कैसे हो गया आपको मालूम हो गया। अब ये देखिए इस तीन के बाद कितनी संख्या है, एक संख्या है तो एक जीरो लगाया। अब इस तीन के बाद देखिए तीन संख्या है तो तीन जीरो लगाया हुआ है, ठीक है। अब तीस और तीन हजार ये दो स्थानीय मान आ गए। अब इनको जोड़ लीजिए आप, तीस और तीन हजार, अब इन दोनों को जोड़ेंगे तो आएगा तीन हजार तीस, मतलब तीस तीस आएगा इसका सही उत्तर। तो इसका सही उत्तर है आपका ऑप्शन नंबर डी। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। सैंतीस पचहत्तर की अनुवर्ती प्राकृतिक संख्या ज्ञात कीजिए। जो अनुवर्ती संख्या होती है याद रखिए हमेशा प्लस वन कर देंगे तो अनुवर्ती संख्या मिल जाएगी। तो सैंतीस पचहत्तर में जब प्लस वन करेंगे तो आएगा सैंतीस छिहत्तर, ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न है, चार अंकों की सबसे छोटी प्राकृतिक संख्या की पूर्ववर्ती संख्या ज्ञात कीजिए। तो चार अंकों की सबसे छोटी प्राकृतिक संख्या कौन सी होती है वो पहले समझ लेते हैं। तो चार अंकों की सबसे छोटी प्राकृतिक संख्या होती है एक हज़ार। देखिए इसमें चार डिजिट हैं, ये तो आप समझ गए। अब पूछ रहा है इसकी पूर्ववर्ती संख्या बताओ। तो पूर्ववर्ती संख्या कौन सी होती है, जिसमें एक हम माइनस कर दें किसी संख्या में तो उस संख्या की पूर्ववर्ती मिल जाएगी। तो एक हज़ार में अगर हम एक माइनस करेंगे तो आपको एक हज़ार की पूर्ववर्ती संख्या मिल जाएगी नौ सौ निन्यानवे। ऑप्शन नंबर सी सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, गणित सार नामक ग्रंथ किसने लिखा?
गणित सार नामक ग्रंथ किसने लिखा है? श्रीधराचार्य ने, रामानुजन ने, आर्यभट्ट ने या गणेश प्रसाद ने? तो जो गणित सार नामक ग्रंथ है ये श्रीधराचार्य ने लिखा हुआ है। और इस जो गणित सार नामक जो ग्रंथ है इसमें 300 श्लोक हैं, याद रखिएगा। और इसीलिए इसको त्रिशतिका के नाम से भी विख्यात है, ये त्रिशतिका के नाम से भी ये जानी जाती है। बात करें श्रीधराचार्य की तो इनका जन्म नौ सौ इक्यानवे ईस्वी में हुआ था कर्नाटक राज्य में। अगला प्रश्न है, यदि तीन क्रमागत पूर्ण संख्याओं का योग उनतालीस हो तो तीनों संख्या ज्ञात कीजिए। जब देखिए तीन क्रमागत संख्याओं का योग उनतालीस बता रहा है तो कितनी क्रमागत संख्या है? तीन। तो सबसे पहले आप कर दीजिए उनतालीस को तीन से भाग दे दीजिए, आपका आ गया तेरह। ठीक, अब ये जो संख्या तेरह प्राप्त हुई है ये बीच की संख्या होती है। ठीक है, अब यहाँ देख लीजिए चारों ऑप्शन में कहीं पे बीच में है तेरह। ऑप्शन नंबर ए में देखिए ऑप्शन नंबर ए है बारह तेरह चौदह। अब बारह तेरह चौदह तीनों को जोड़ेंगे तो आपका उनतालीस आ जाएगा। उम्मीद करता हूँ समझ गए होंगे। जितनी भी संख्याएं हों उतने से डिवाइड कर दीजिए। यहाँ पर तीन क्रमागत संख्या है तो उनतालीस को तीन से डिवाइड कर दिया, बीच की संख्या प्राप्त हो गई। अब बीच की संख्या प्राप्त हो गई तो उसके आगे और पीछे आप खुद ही लगा सकते हैं। अगला प्रश्न है, सबसे छोटी पूर्ण संख्या कौन सी है? बात करेंगे जब छोटी पूर्ण संख्या की तो वो होती है जीरो। याद रखिएगा पूर्ण संख्या जब बोली जाए तो वो है जीरो। अगला प्रश्न है, लुप्त पद को ज्ञात कीजिए। अब एक सौ छियानवे, एक सौ उनहत्तर, एक सौ चौवालीस, एक सौ इक्कीस, सौ। अब यहाँ पर क्वेश्चन मार्क लगाओ, उसके बाद चौंसठ। अब इसमें आप देख रहे होंगे एक पैटर्न चल रहा है, ये सारे स्क्वायर हैं। देखिए ये चौदह का स्क्वायर है, ये तेरह का स्क्वायर है, ये बारह का स्क्वायर है, ये ग्यारह का स्क्वायर है और ये दस का स्क्वायर। अब इसके बाद कौन सा आएगा? इसके बाद आएगा नौ का स्क्वायर। नौ का स्क्वायर कितना होता है? Nine into nine equal to eighty one. तो इसका सही उत्तर होगा एट्टी वन, ऑप्शन नंबर बी। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, तीन संरेख बिंदुओं से होकर जाती हुई कितनी रेखाएं खींची जा सकती हैं? एक, दो, तीन या अनगिनत। अब हम तीन संरेख बिंदु बना देते हैं। देखिए ये रहा, ये रहा, अब ये तीन बिंदु बन गए संरेख। अब यहाँ से कितनी रेखाएं जा सकती हैं? एक ये रेखा चली गई। अब इसी तरह और कितनी रेखाएं जा सकती हैं? आप देखिए अगर हम थोड़ा सा भी स्लाइटली अगर चेंज करेंगे डायरेक्शन तो ये देखिए एक ही बिंदु से होकर जा रहा है। अगर दूसरे बिंदु से ले जाने की कोशिश करेंगे तब भी एक ही एक ही बिंदु को छू पा रहा है। इसका मतलब ये है कि अगर तीन संरेख बिंदुओं से अगर कोई रेखा को गुजारना है तो वो केवल एक रेखा ही जा सकती है। अगला प्रश्न है, अस्सी डिग्री का संपूरक क्या होगा? तो सबसे पहले हम ये समझते हैं कि संपूरक क्या होता है। संपूरक वो कोण होते हैं जिनका योग 180 हो, तो वो कोण आपस में संपूरक कोण कहलाते हैं। जैसे 70 और 110, इन दोनों का योग करेंगे तो 180 आएगा, मतलब 70 और 110 आपस में संपूरक कोण। उसी तरह अस्सी का डिग्री, 80 डिग्री कोण का संपूरक आपको बताना है। तो 180 में आप अगर 80 माइनस कर देंगे तो आपको इसका संपूरक मिल जाएगा, तो वो आएगा 100। 180 में आप घटा दीजिए तो आपका संपूरक कोण दूसरा मिल जाएगा। तो इसका सही उत्तर होगा 100 डिग्री कोण। अगला प्रश्न है, ऐसी दो संख्याएँ जिनका मासा एक हो क्या कहलाती हैं? अभाज्य संख्याएँ, सह अभाज्य संख्याएँ, यौगिक या सह विषम। तो ऐसी दो संख्याएँ जिनका मासा एक होता है वो कहलाती हैं सह अभाज्य संख्याएँ। एग्जाम्पल के तौर पर लेते हैं जैसे दो और तीन, ये दो संख्याएँ, इनका अगर मासा आप निकालेंगे तो एक आएगा। ऐसी संख्याएँ जो आपस में ना कटें, ठीक है, जैसे दो तीन आपस में नहीं कटेंगी, या फिर ऐसी संख्याएँ जो एक ही संख्या से दोनों ना कटे, जैसे चार और सात, अब ये दोनों आपस में भी नहीं कट रही हैं और किस ऐसी कोई संख्या नहीं है जो दोनों से कट जाए। तो देखिए वो संख्या सिर्फ एक है, एक से चार भी कट जाएगी, सात भी कट, इसका मतलब मासा इनका एक है। ऐसी संख्याएं कहलाती हैं सह अभाज्य संख्याएं। अगला प्रश्न है, ये दो संख्याओं का गुणनफल चौदह सौ है और मासा पाँच है, तो लासा निकालो। तो इसका नियम होता है दोनों संख्याओं का गुणनफल बराबर मासा गुणे लासा। तो दोनों संख्याओं का गुणनफल मिल गया आपको चौदह सौ और बराबर लासा गुणे मासा, तो लासा आपको निकालना है और मासा दे रखा है, तो अब इसको सॉल्व कर लीजिए। तो चौदह सौ ये इधर मल्टीप्लाई में इधर जाएगा डिवाइड में हो जाएगा चौदह सौ बटे पाँच, तो इसका सही उत्तर आएगा दो सौ अस्सी। आपका जो लासा निकलेगा वो आएगा दो सौ अस्सी। अगला प्रश्न है, नारियल के एक ढेर को दो तीन पाँच के समूह में विभक्त किया जाता है, प्रत्येक दशा में एक नारियल बच जाता है, ढेर में न्यूनतम नारियल की संख्या बताओ। तो देखिए ऐसे प्रश्न में क्या करेंगे, सबसे पहले इनका आप एलसीएम ले लीजिए, दो तीन पाँच का एलसीएम आप ले लेंगे तो आपका आ जाएगा तीस। दो तीन पाँच का आप एलसीएम करके देख लेंगे तो वहाँ पर तीस आ जाएगा। अब ये भी बोल रहा है कि हर बार जब उनका ढेर लगाया जाता है, दो तीन पाँच का समूह लगाया जाता है, तो हर बार एक नारियल बच जाता है। तो आपका लासा आया था तीस, अब हमेशा एक बच रहा था, मतलब एक एक्स्ट्रा होगा तभी तो एक बच रहा होगा, तो जब एक एक्स्ट्रा है तो प्लस वन कर देते हैं, आपका आ गया इकतीस। अब इकतीस कुल नारियल हैं, अब उसमें दो तीन पाँच के अगर आप अलग-अलग समूह बनाएंगे, दो के समूह बना दीजिए तो पंद्रह समूह बनेंगे और एक बच जाएगा। जब तीन का आप समूह बनाएंगे तो दस समूह बन जाएंगे और एक बच जाएगा। जब पाँच का बनाएंगे आप समूह तो छः समूह बन जाएंगे और एक बच जाएगा। तो सही उत्तर है आपका इकतीस।
बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। किसी संख्या का आधा उसकी चौथाई से दस अधिक है, संख्या ज्ञात करो। मान लेते हैं वो संख्या है आपकी x, ठीक। अब x का आधा कर लेते हैं, x बाय टू, उसकी चौथाई से दस अधिक है तो उसकी चौथाई से उसकी चौथाई कर दिया, दस अधिक है प्लस दस कर दिया। अब इस इक्वेशन को अगर आप सॉल्व कर लेंगे आपका उत्तर आ जाएगा। अब इस x बाय फोर को जब बराबर के उस तरफ लाएंगे तो x by two minus x by four equal to ten बचेगा, ठीक। अब इसको x by two minus x by four को जब सॉल्व करेंगे तो आप इसको अलग सॉल्व करके देख लीजिएगा, इसका सॉल्व करने पर आएगा x बाय फोर आ जाएगा, तो x by four equal to ten. अब जब ये फोर अपॉन में है उधर जाएगा तो मल्टीप्लाई में हो जाएगा, टेन इंटू फोर हो जाएगा, तो x इक्वल टू फोर्टी, इसका राइट आंसर होगा फोर्टी। अगला प्रश्न है तीन बटे बीस को प्रतिशत में बदलिए। जब बात आए भिन्न को प्रतिशत में बदलने की तो सीधा मल्टीप्लाई कर देंगे किससे, हंड्रेड से। तीन बटे बीस इंटू हंड्रेड, अब बीस पंचे हो जाएगा सौ, अब पाँच और तीन, पाँच तिया पंद्रह, सही उत्तर है पंद्रह प्रतिशत। अगला प्रश्न है एक विद्यालय में अट्ठाईस सौ बच्चे हैं, उनमें से नौ सौ अस्सी लड़कियां हैं, विद्यालय में कितने प्रतिशत लड़के हैं? तो यहाँ पर हमें लड़कियों की संख्या दे रखी है, कुल संख्या दे रखी है, तो हम पहले लड़कों की संख्या निकाल लें, उसके बाद प्रतिशत निकाल लेंगे। अब अट्ठाईस सौ में नौ सौ अस्सी लड़कियां हैं तो लड़के कितने बचेंगे, तो अट्ठाईस सौ में नौ सौ अस्सी जब आप माइनस कर देंगे तो आपके पास आ जाएंगे अट्ठारह सौ बीस लड़के, ठीक है। अब अट्ठारह सौ बीस लड़के हैं, कुल बच्चे हैं अट्ठाईस सौ, तो प्रतिशत निकालना आसान है, अट्ठारह सौ बीस बटे अट्ठाईस सौ, ठीक, और मल्टीप्लाई हंड्रेड कर देंगे तो ये आपका प्रतिशत निकल आएगा। आप इसको अगर सॉल्व कर लेंगे तो ये दो जीरो कट गए, अब अट्ठारह सौ बीस बटे अट्ठाईस बचा आपके पास, तो ये आ गया आपका सिक्सटी फाइव प्रतिशत। सही उत्तर है बी, सिक्सटी फाइव प्रतिशत है लड़के। अगला प्रश्न है रीता ने एक गाय पच्चीस प्रतिशत के लाभ पर बेच दिया, यदि रीता को कुल लाभ तीन सौ पचास रुपये मिला तो गाय का विक्रय मूल्य बताइए। अब देखिए यहाँ पर थोड़ा क्रिटिकल है, देखिए यहाँ पर क्या करना है, जो क्रय मूल्य होगा वो तो आपका सौ हो गया और लाभ बता रहा है कि पच्चीस प्रतिशत है, तो लाभ हमने क्या कर लिया, लाभ इसमें जोड़ेंगे तो आपका कुल जो विक्रय मूल्य है वो आ गया आपका एक सौ पच्चीस। अब हमें विक्रय मूल्य ही निकालना है, तो विक्रय मूल्य तो एक सौ पच्चीस हो गया। अब यहाँ पर अब हम ये देख लेते हैं कुल जो लाभ हो रहा है वो है पच्चीस और जो लाभ रुपए में हो रहा है वो है तीन सौ पचास, मतलब पच्चीस बराबर है तीन सौ पचास के।
ठीक, यही तो है, 25 बराबर है 350 के। 100 आपका क्रय मूल्य है, 125 आपका विक्रय मूल्य है, तो 25 बराबर है 350 के, तो एक बराबर होगा 350 बटे 25। ठीक, 25 बराबर है 350 के, तो एक की वैल्यू जब निकालेंगे तो 25 को उस तरफ भेजेंगे तो 350 बटे 25 हो जाएगा। देखिए एक आया 350 बटे 25, और हमारा विक्रय मूल्य था 125, तो हम 125 की वैल्यू निकाल लेते हैं। 350 बटे 25 गुणे 125। अब आप इसको सॉल्व कर लीजिए, 25 पंचे 125। अब आपका बचा 350 गुणे 5। जब 350 गुणे 5 बचेगा तो आपका उत्तर आएगा 1750। इसका ऑप्शन नंबर सी सही होगा। प्रश्न संख्या 16 का ऑप्शन नंबर सी। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। एक त्रिभुज में तीनों कोणों का अनुपात 2 3 4 है, तो सबसे बड़े कोण का माप बताओ। सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए कि तीनों कोणों का योगफल कितना होता है। तीनों कोणों का योगफल होता है 180। अब यहाँ पर तीनों कोणों का योगफल कितना आ रहा है, 2 3 4 अनुपात में दे रखा है, तो 2 प्लस तीन पाँच, पाँच प्लस चार बराबर नौ, मतलब कुल अनुपात आ रहा है 9 और कुल योगफल होता है 180। ठीक है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं 9 बराबर हो रहा है 180 के, तो एक बराबर कितने का होगा, 180 बटे नौ बराबर 20, मतलब एक बराबर है 20 के। अब हमने ये निकाल लिया एक की वैल्यू 20 के बराबर है, तो जब यहाँ पर 2 है तो एक की वैल्यू 20 के बराबर है, तो 2 की वैल्यू हो जाएगी 40, 3 की वैल्यू हो जाएगी 20 तिया 60, 4 की वैल्यू हो जाएगी 20 चौको 80। प्रश्न में पूछ रहा है सबसे बड़े कोण की माप बताओ। अब इनमें से सबसे बड़ा कौन सा है, 80, तो सही उत्तर होगा आपका ऑप्शन नंबर सी 80। उम्मीद करता हूँ समझ गए होंगे। तीनों कोणों का माप बतानी है आपको, जो सबसे बड़ा कोण है उसकी माप बतानी है, और तीनों कोणों का अनुपात दे रखा है 2 3 4। अब इन सबको जोड़ देंगे, 2 प्लस तीन प्लस चार, कुल मिलाकर आ जाएगा 9। अब 9 बराबर करेंगे 180 के, जब 9 180 के बराबर करेंगे तो 1 की वैल्यू निकालेंगे, 180 बटे नौ बराबर 20, 1 की वैल्यू आ गई 20। अब इसमें आप सबको रख के देख लीजिए, 1 की बराबर है 20 के, तो 2 बराबर हो जाएगा 40 के, 3 बराबर हो जाएगा 60 के, 4 बराबर हो जाएगा 80 के, तो आपका सही उत्तर होगा 80। अगला प्रश्न है, सर्वांग सम आकृतियां होती हैं यदि दो आकृतियां एक दूसरे को पूर्णतः ढक ले, यदि एक आकृतियां आकार और माप में समान हो, तो ये दोनों कंडीशन फॉलो होती हैं सर्वांग सम आकृति के संबंध में, तो इसका सही उत्तर होगा ए और बी दोनों।
अगला प्रश्न है, एक घन मीटर बराबर होता है सौ घन सेंटीमीटर के, दस हजार घन सेंटीमीटर के, एक लाख घन सेंटीमीटर के या दस लाख घन सेंटीमीटर। तो देखिए सबसे पहले हम ये समझते हैं एक मीटर बराबर कितना होता है। एक मीटर बराबर होता है सौ सेंटीमीटर, ठीक है। अब जब एक घन मीटर की बात हो रही है, घन मीटर का मतलब होता है एक ही चीज को तीन बार मल्टीप्लाई करना तभी घन बनता है। तो एक घन मीटर की जब बात हो रही है तो यहाँ पर भी हमें मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, सौ इंटू सौ इंटू सौ, ठीक। अब हमने तीन बार सौ को मल्टीप्लाई कर दिया तो आपका उत्तर आ जाएगा दस लाख, ठीक, दस लाख घन सेंटीमीटर। तो इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर डी, दस लाख घन सेंटीमीटर। एक घन मीटर बराबर होता है दस लाख घन सेंटीमीटर के। अगला प्रश्न है, एक लीटर बराबर होगा एक हजार घन सेंटीमीटर, सौ घन सेंटीमीटर, दस हजार घन सेंटीमीटर, एक लाख घन सेंटीमीटर। तो जो एक लीटर होता है वो एक हजार घन सेंटीमीटर के बराबर होता है, याद रखिएगा। अगला प्रश्न है, वैदिक गणित नामक कृति किसकी है? तो वैदिक गणित नामक कृति स्वामी भारती कृष्ण तीर्थ की है, याद रखिएगा। सबसे छोटी अभाज्य संख्या कौन सी है? जीरो एक दो तीन। तो जो सबसे छोटी अभाज्य संख्या होती है वो होती है दो। अगला प्रश्न है, चार पेंसिल का मूल्य बीस रुपए है, नब्बे रुपए में कितने दर्जन पेंसिल मिलेंगी? तो आप ये देख रहे हैं कि बीस जो पेंसिल हैं वो चार, बीस रुपए में चार पेंसिल मिल रही हैं, ठीक है, बीस रुपए में चार पेंसिल। तो आप नब्बे रुपए में कितनी पेंसिल मिलेंगी ये आप अंदाज़ा लगा लीजिए। देखिए बीस रुपए में चार पेंसिल मिल रही तो एक रुपए में मिलेंगी चार बटे बीस, और नब्बे रुपए में कितनी मिलेंगी? चार बटे बीस गुणे नब्बे। अब इसको आप डिवाइड कर लीजिए, चार पंचे बीस, अब पाँच को नब्बे, नब्बे को पाँच से डिवाइड करेंगे तो उत्तर आएगा अट्ठारह, ठीक। ये हो गई अट्ठारह पेंसिलें। लेकिन यहाँ पर पूछ रहा है कितने दर्जन पेंसिल, देखिए कितने दर्जन पूछ रहा है, तो हमारे पास तो अट्ठारह पेंसिलें आई कुल। अब एक दर्जन में होते हैं बारह, ठीक, एक दर्जन में बारह होते हैं, तो अट्ठारह पेंसिलें कितने दर्जन बनेंगी? तो बारह प्लस छः अट्ठारह मतलब एक दशमलव पाँच, एक दशमलव पाँच दर्जन पेंसिलें मिलेंगी नब्बे रुपए में। तो इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर डी। कुछ लोग अट्ठारह ही देखेंगे और अट्ठारह टिक कर कर चले आएंगे, लेकिन वो गलत है, डेढ़ दर्जन पेंसिलें मिलेंगी नब्बे रुपए में। अगला प्रश्न है, एक बर्तन में बीस लीटर तेल था, रिसाव के कारण तीन लीटर तेल बह गया, बर्तन में कितने प्रतिशत तेल रह गया? तो देखिए बर्तन में बीस लीटर था, रिसाव के कारण तीन लीटर बह गया, मतलब बचा केवल सत्रह, सत्रह लीटर तेल बचा। तो पूछ रहा है उसको प्रतिशत में बताओ, तो सत्रह बचा है, कुल था बीस, अब इसको हम कर लेते हैं प्रतिशत में बदल लेते हैं, तो बीस पंचे सौ, सत्रह पच्चे आपका आ गया पचासी, पचासी प्रतिशत तेल रह गया है, तो इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर डी। अगला प्रश्न है चार सौ छियानवे और तीन सौ अट्ठारह का योगफल निकटतम सैकड़ा का मान बताइए। अब देखिए चार सौ छियानवे और तीन सौ अट्ठारह को जब आप जोड़ेंगे तो आपका उत्तर आएगा आठ सौ चौदह। अब आठ सौ चौदह का निकटतम सैकड़ा मान आप खुद ही समझ लीजिए, अगर ये आठ सौ उनचास तक होता तब भी आपका उत्तर 800 ही आता। अगर 850 या 850 प्लस में आ जाता उत्तर तो ये फिर 900 के निकटतम पहुंच जाता। याद रखिएगा जब तक उनचास के पहले है, उनचास या उनचास के पहले है तो उससे पहले वाली संख्या लिखी जाती, और 50 या 50 के बाद है तो उसके बाद वाला सैकड़ा लिया जाता है, याद रखिएगा। अगला प्रश्न है जीरो दशमलव जीरो दो का वर्ग क्या होगा, तो इसको हम वर्ग करके देख लेते हैं। जीरो दशमलव जीरो दो इंटू जीरो दशमलव जीरो दो, इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो दो दूना चार आएगा। दशमलव कहाँ लगेगा वो देख लेते हैं। दशमलव के बाद इसमें है एक दो, इसमें है एक दो, दशमलव के बाद दो संख्याएं इधर हैं, दो संख्याएं इधर हैं, मतलब दो प्लस दो चार होती हैं। तो हमें भी यहाँ पर जो रिजल्ट फाइनल आ रहा है उसमें भी चार अंकों के बाद दशमलव लगाएंगे, तो एक तो हो गई आपकी चार हो गई, दो तीन चार, तो इसका सही उत्तर होगा जीरो दशमलव जीरो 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 चार, जीरो दशमलव जीरो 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 चार, option number A is the right answer. अगला प्रश्न है यदि P का P प्रतिशत उनचास हो तो P बराबर होगा। तो अगर हम P का P प्रतिशत निकाल रहे हैं, P इंटू P का प्रतिशत निकाला हमने, आया उनचास। अब हमें P की वैल्यू बतानी है। अब देखिए P इंटू P हो जाएगा P square, और ये सौ जो नीचे है उसको अगर हम बराबर के उस तरफ भेज दें तो मल्टीप्लाई में हो जाएगा, तो उत्तर आएगा आपका उनचास सौ। अब उनचास सौ आया है, अब इसको हम P का स्क्वायर, अब स्क्वायर हटाएंगे तो उस तरफ लग जाएगा अंडर रूट, तो जब उनचास सौ का अंडर रूट करेंगे तो उनचास का आएगा सात और डबल जीरो का आएगा एक जीरो, सत्तर इसका सही उत्तर होगा। उनचास सौ का जो स्क्वायर रूट होता है वो होता है सत्तर, तो सही उत्तर है आपका ऑप्शन नंबर सी सत्तर। अगला है ग्यारह से विभाजित हो सकता है, आपको चार नंबर दे रखे हैं। अब इस प्रश्न को करने के लिए आपको आना चाहिए ग्यारह से विभाज्यता का नियम आपको आना चाहिए। देखिए यहाँ पर विभाज्यता का नियम क्या होता है, ग्यारह का विभाज्यता का नियम समझ लेते हैं सबसे पहले हम। यहाँ पर ऐसा होता है जो नंबर दिया हो उसके अल्टरनेट नंबर को अलग-अलग जोड़ लीजिए। जैसे हम करके दिखाते हैं, ऑप्शन नंबर ए लेते हैं कि अल्टरनेट नंबर है चार दो और ये चार, ठीक। दूसरा अल्टरनेट नंबर है तीन और चार, ठीक है। अब चार दो चार इसको जोड़ेंगे, चार दो छः, चार दस, अब दूसरा अल्टरनेट जोड़ रहे हैं, चार और तीन सात, दस में सात घटाएंगे क्या आया, तीन। अब देखिए जब इन दोनों इनको घटाते हैं, अगर आपके पास जीरो आए या ग्यारह आए या फिर ग्यारह का कोई भी गुणज नंबर आ जाए तो वो संख्या आपकी ग्यारह से कट जाती है। याद रखिएगा ये नियम होता है। अल्टरनेट नंबर को अलग-अलग जोड़ लीजिए, फिर उनको घटा दीजिए। अगर जीरो आ जाए या ग्यारह आ जाए या ग्यारह का कोई भी गुणक नंबर आ जाए तो वो संख्या आपकी ग्यारह से विभाजित हो जाएगी। चलिए ऑप्शन नंबर डी पे ट्राई करते हैं। चार सात पाँच आठ और आठ, ठीक है, चार सात पाँच ये आ जाएगा, चार सात ग्यारह पाँच सोलह, घटाएंगे आठ आठ सोलह, सोलह माइनस सोलह इक्वल टू जीरो। तो ये देखिए यहाँ पर जीरो आ गया। मैंने बताया था ना जीरो ग्यारह या ग्यारह का कोई भी गुणक आ जाए तो वो संख्या ग्यारह से कट जाएगी। तो option number D is the right answer, ये ग्यारह से कट जाएगी। अगला प्रश्न है, अब ये देखिए ये जोड़ का सवाल है, बहुत ही आसान है, उम्मीद करता हूँ आप लोग कर लेंगे। तीन दशमलव चौदह उनहत्तर प्लस सोलह दशमलव आठ तीन सात प्लस पंद्रह। अब दशमलव का यहाँ खास ख्याल रखा जाता है, तीन दशमलव चौदह उनहत्तर, ठीक, सोलह दशमलव के नीचे दशमलव ये आएगा, याद रखिएगा, आठ तीन सात। अब देखिए यहाँ पर एक संख्या छूट गई तो यहाँ पर हमने अपने आप से जीरो लगा दिया। अगला है पंद्रह। अब पंद्रह के आगे तो कोई दशमलव नहीं, तो दशमलव अपने आप से लगाइए, जीरो बढ़ाइए सब में, क्योंकि हमें पूरी वैल्यू बराबर करनी है। अब जब हम इसको जोड़ेंगे तो आपका आएगा चौंतीस दशमलव अट्ठानवे उनतालीस, चौंतीस दशमलव अट्ठानवे उनतालीस द राइट आंसर. ये देखिए ऑप्शन नंबर ए है, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप ध्यान से देखते रहिए। अगला प्रश्न है थ्री ब्रैकेट में two x minus one equal to five minus bracket में थ्री एक्स माइनस टू। अब जब इसको आप खोलेंगे तो ये जो है वो आएगा आपका six x minus three equal to five minus three x plus two, ठीक है। अब आप समझ रहे होंगे कि जो ये माइनस है इसको मैंने प्लस क्यों कर दिया, क्योंकि ये ब्रैकेट के बाहर माइनस लगा हुआ है तो अंदर के सारे चिन्ह बदल जाएंगे। तो जो थ्री एक्स प्लस में था वो माइनस में हो गया है और जो माइनस टू था वो प्लस टू हो गया है। अब आप इसको सॉल्व कर लीजिए, एक्स एक्स को एक तरफ ले आइए, सिक्स एक्स जो माइनस थ्री एक्स है इस तरफ आएगा तो ये आपका हो जाएगा नाइन एक्स, ठीक है। अब माइनस थ्री ये वाला उस तरफ जाएगा तो माइनस थ्री उधर जाएगा प्लस हो जाएगा, तो ये पाँच दो सात और तीन उधर आएगा तो तीन दस, ठीक है। Nine x equal to ten, तो जब nine x equal to ten हो जाएगा तो नाइन नीचे चला जाएगा, ten upon nine is the right answer, A इसका सही उत्तर होगा। आप इसको शानदार तरीके से सॉल्व करके देख लीजिएगा, बिल्कुल आसानी से इसका उत्तर मिल जाएगा। तो दोस्तों ये थे आज के तीस अति महत्वपूर्ण प्रश्न जो बार बार पूछे गए हैं और कई लोग इनको जल्दबाजी में गलत कर देते हैं, इसलिए मैंने इनके सारे सोल्यूशन बता दिए ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए। तो दोस्तों आज का जो विशेष प्रश्न है वो आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा। तो आज का जो विशेष प्रश्न है वो है तीन संख्याओं का योग सौ है, पहली संख्या तीस है, दूसरी पहले की दुगनी है, तीसरी संख्या आपको ज्ञात करके बतानी है। फिर से क्वेश्चन को रिपीट कर देता हूँ। तीन संख्याओं का योग सौ है, पहली संख्या तीस है, दूसरी पहले की दुगनी है, तीसरी संख्या ज्ञात कीजिए। ऑप्शन है आपके पास एक सौ तीस, सत्तर, चालीस, दस। तो दोस्तों ये है आपके ऑप्शन, इनमें से कौन सा उत्तर सही है आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइए। और दोस्तों अगर आप चैनल पर पहली बार वीडियो को देख रहे हैं तो वीडियो को लाइक जरूर करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब अभी तक नहीं किया तो सब्सक्राइब करके घंटी का निशान जरूर दबा लीजिए। तो बढ़ते हैं पिछले वीडियो के विशेष प्रश्न के उत्तर की तरफ, वो देख लेते हैं उसका विशेष प्रश्न का उत्तर क्या था, वो भी बताना जरूरी है। तो दोस्तों पिछले वीडियो में मैंने पूछा था मैकमोहन रेखा किन दो देशों के बीच में खींची गई है, तो इसका सही उत्तर है भारत और चीन is the right answer. Bharat और चीन के बीच में मैकमोहन रेखा खींची गई है। भारत और पाकिस्तान के बीच में रेड क्लिफ रेखा खींची गई, याद रखिएगा, दोनों में कंफ्यूज मत होइएगा। दोस्तों वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक जरूर करें, शेयर करें, कमेंट करें। इन तीस प्रश्नों में आपके कितने सही हुए हैं नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं। चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे का निशान जरूर दबाइए ताकि आने वाले सभी वीडियोस का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले मिल जाए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।